हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel SECR Adda24 में। दोस्तों, अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं और सोच रहे हो अप्रेंटिसशिप करना, तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है जो कि South East Central Railway की तरफ से आई है रायपुर। तो इसी Notification के बारे में हम बात करेंगे कि इस Notification में क्या है, क्या एलिजिबल criteria है और कौन से लोग इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, क्या इसकी एज, एज, एज लिमिट है। हम सारी चीज़ें बात करेंगे। जो भी आपका डाउट होगा सारा डाउट मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा इसमें, ठीक है। तो और जो आपका डाउट अलग से बनता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसमें आपका रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। तो अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पे सिर्फ जेन्युइन न्यूज़ लेकर आता हूँ। जो भी न्यूज़ ओरिजिनल Notification आता है मैं उसी Notification को डिस्कस करता हूँ अपने चैनल पे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं जो कि ये Notification आया हुआ है South East Central Railway की तरफ से, ठीक है, रायपुर, ठीक है। ये वहाँ पर एक जो रायपुर में एक वर्कशॉप है, ठीक है, Raipur division wagon repair shop, ठीक है। साउथ ईस्ट सेंट्रल का अच्छा खासा बहुत बड़ा वर्कशॉप है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपका वैगन रिपेयर होता है, जो बोगियाँ होती हैं वो रिपेयर होती हैं, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन की बात कर लिया जाए तो 2/11 से लेके 1/12 तक ओपन है, ठीक है। 2 नवंबर से लेके 1/12 तक आपका ये डेट है। इस, इस डेट के बीच में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे। ये एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे इसको भी मैं बताऊंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आज मैं सिर्फ Notification आपको बताऊंगा, Notification में क्या क्या है, ठीक है। तो देखिए, एप्लीकेशन जो फॉर्म फिलअप करना है ये आपको ऑफिशियल आरआरबी और आरआरसी की साइट से नहीं करना है, इसमें साफ दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आपको साफ दिया गया है, यहाँ पे देखिए apprenticeship India dot O R G, इस साइट पे जाके आपको अपना भरना है फॉर्म फिल है, ठीक, फॉर्म फिलअप करना है। तो और चलिए बाकी नीचे बात करा जाए तो यहाँ पे देखेंगे ये सारी सीटें हैं, ठीक है। आप ट्रेड आपका कौन सा, उस ट्रेड के हिसाब से आप फॉर्म अपना फिल करेंगे और देख लेंगे यहाँ पे vacancy कितनी है, ठीक है। वेल्डर है, टर्नर है, फिटर, इलेक्ट्रिशियन है, स्टेनोग्राफर है, ठीक है, इंस्पेक्टर है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, मशीनिस्ट है, mechanic diesel, air conditioning, RAC और इलेक्ट्रॉनिक, सारी है, सारी ट्रेडर्स हैं यहाँ पे, ठीक है। कोई भी ट्रेड में आप भर सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए, ये जरूरी है, यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए एस्टेब्लिशमेंट नंबर दिया गया है, ठीक है। ये एस्टेब्लिशमेंट नंबर है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपका एस्टेब्लिशमेंट नंबर बताएगा, ठीक है। ये जो ये एस्टेब्लिशमेंट नंबर जब देख रहे हैं ना, ये आपका जरूरी है। यहाँ पे ये जो दिखा रहा है ये आपका बहुत ज़रूरी है। इसके लिए भी देखिए यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट नंबर दिया गया है, इसके लिए भी दिया गया एस्टेब्लिशमेंट नंबर, ठीक है। यहाँ पे भी दिया गया एस्टेब्लिशमेंट नंबर। ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब अप्लाई करेंगे ना तो आप वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट नंबर डालेंगे यही, तो इसी से आप अप्लाई करेंगे। आप यहाँ पे ऑफिशियल जो वेबसाइट दिया गया है इसी पे यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट नंबर डालेंगे तो ये आपका खुल जाएगा और वहाँ से आप अप्लाई करेंगे। तो चलिए हम क्वालिफिकेशन की बात कर लिया जाए आपका, तो क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, तो क्वालिफिकेशन देखेंगे यहाँ पे हम आप, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन के देखिए तो टेक्निकल होना चाहिए आपके पास, ठीक है।
तो टेंथ पास आउट होना चाहिए आप, ठीक है, टेंथ पास आउट होना चाहिए। प्लस अगर आप ट्वेल्थ कर रहे हैं तो ट्वेल्थ वाले बच्चे भी एलिजिबल हैं। और दूसरी चीज़ आईटीआई होना चाहिए आपके मस्ट। अगर आईटीआई आईटीआई कर रखा आपने किसी भी ट्रेड से तो सारे के सारे एलिजिबल होंगे यहाँ पे। दूसरी चीज़ यहाँ पे हम एज लिमिट की बात कर लिया जाए तो एज लिमिट होनी चाहिए आपकी लास्ट चौबीस। यहाँ पे देख सकते हैं एक सात दो हज़ार बीस, इस यहाँ तक अगर आप चौबीस से हो चुके हैं तो आप तो एलिजिबल हैं। अगर आप इसके बाद के हैं तो आपका एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। जो इसकी पंद्रह तक, पंद्रह साल से लेके चौबीस साल तक बस इसकी eligibility criteria है, उसको यहाँ पे चाहिए इनको। तो ये हो गया, मैंने बात कर लिया एज लिमिट की, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि यहाँ पे एसटी और एससी के लिए और ओबीसी के लिए और एक्स सर्विसमैन और पीडब्ल्यूडी के लिए दिया है, यहाँ पे अलग है। ये चीज़ तो कोई मैटर नहीं रखता, आप देख सकते हैं वापस यहाँ पे कोई चीज़ नहीं है, यहाँ पे इशू नहीं है। यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है, यहाँ पे एज के बारे में ही बताया गया है, ठीक है, कितना किसको रिलैक्सेशन मिलेगा, कितना किसको छूट मिलने वाला है, ठीक है। तो और बाकी नीचे चलते हैं तो यहाँ पे देखेंगे आप कि ट्रेनिंग पीरियड कितना होने वाला है। देखिए रेलवे का ट्रेनिंग पीरियड वन ईयर का होता है, यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आपको यहाँ पे बहुत अच्छा खासा तो नहीं मैं कह सकता कि आपको स्टाइपेंड मिलेगा, बट जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से जो अप्रेंटिसशिप का आपका मिनिमम वेजेस बनता है उतना वो मिलेगा आपको। मेरे हिसाब से लगभग आपको ये साढ़े सात से लेके साढ़े सात से लेके लगभग साढ़े आठ नौ के बीच में मिलेगा आपको स्टाइपेंड जो होता है आपको मिलेगा, ठीक है। एक साल के लिए होता है आपका अप्रेंटिसशिप होगा। कैसे आपका सिलेक्शन होगा, कौन से बेस पे आपको एग्जाम देना है कि मेरिट बनेगा क्या बनेगा, तो ये आपका प्योरली मेरिट बेस पे है, ठीक है। ये प्योरली मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका फिफ्टी परसेंट तो टेंथ होना चाहिए, ठीक है, टेंथ का होना चाहिए फिफ्टी परसेंट। और दूसरी चीज़ आपका आईटीआई का फिफ्टी परसेंट, दोनों का इक्वल करके उसके बाद परसेंटेज निकाला जाएगा, जो भी आपका कैलकुलेशन आता है उसके अकॉर्डिंग आपका मेरिट बनता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया आपका सिलेक्शन प्रोसेस। मेरिट इसका लगभग जाता है वन नाइन्टी वन एटी के हिसाब से जाएगा, ठीक है। और और हम बात कर ले जाए यहाँ पे मेडिकल की, तो मेडिकल का जो कंडीशन है, तो पहले तो मेडिकल रेलवे खुद कराता था, बट आपको मेडिकल आपको ये अपने गेस्टेड ऑफिसर जो आपके नियरेस्ट जो होते हैं आपके ब्लॉक वगैरह के आसपास आपका स्टेट का, ठीक है, तो वहाँ से आप ये बनवा के लाएंगे। यहाँ पे देखिए लिखा गया है सेंट्रल और स्टेट जो गवर्नमेंट के आपके जो गेस्टेड ऑफिसर होते हैं वहाँ से आप ये बनवा के लाएंगे आपका मेडिकल कंडीशन, ठीक है। नॉर्मल मेडिकल होता है आपका ब्लड वगैरह और यूरिन और आपका कोई बीमारी ना हो, बस ये चीज़ आपको लिखवा के लाना है उसमें, ठीक है, अपनी आंखें वाँखें कितनी आपकी हैं। दूसरी चीज़ आपका कॉन्ट्रैक्ट, जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो कॉन्ट्रैक्ट जनरेट होगा, जैसे आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ से ये सिलेक्ट करेंगे। अगर आप माइनर हैं, ठीक है, तो आपका गार्जियन के सिग्नेचर जरूरी चाहिए, अगर नहीं है तो नहीं जरूरत है, ठीक है। तो ये कोई इशू नहीं करता है, ठीक है, कोई मैटर नहीं करता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई भी। बाकी यहाँ पे ऑफर है, आप ऑफर एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे ऑफर एक्सेप्ट करेंगे और और रही बात यहाँ पे एक्स सर्विसमैन का है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी कई कोटा है, ठीक है, टेन परसेंट रिजर्व होता है एक्स सर्विसमैन के लिए, कोटा होता है इनके लिए। तो एक्स सर्विसमैन लोग भी एलिजिबल हैं, अप्रेंटिसशिप अगर करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, उनके लिए भी है। और लास्ट चीज़ मैं अपनी फ़ीस के बारे में बात करता हूँ तो यहाँ पे कोई भी फ़ीस नहीं है, फ़ीस ज़ीरो है, कोई भी फ़ीस नहीं है आपकी और कोई भी भर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको इस Notification से रिलेटेड और भी कोई अगर डाउट हो रहा होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं इस कमेंट में आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि मैंने आपका सारा डाउट क्लियर कर दिया होगा इस Notification के बारे में। और Notification में कुछ भी नहीं है ऐसा कि जो मुझे बताने लायक है। और हाँ, मैं लास्ट में बताऊँगा आपको कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है, तो और कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है, और कैसे आप एस्टेब्लिशमेंट नंबर से सर्च करेंगे अपना एस्टेब्लिशमेंट और फिर अप्लाई करेंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो आज के लिए थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।